सपना बाबल का बिदाई में चल रहा है हाई वोल्टेज ड्रामा क्लाइन प्रिन्वीर को सब सच बता देता है कि ये सब नवीन का किया हुआ है वो ये भी बताता है कि सिर्फ इस बार ही नहीं नवीन जी तो आपकी कम्पनी को बरसों से लूट रहे हैं कोशले निवास में सब सगाई की तैयारियों में लगे हैं तभी वहाँ साधना आती है तो नानी जी उसको बोलती है कि तुम आ तो गई हो पर कोई जहमेला मत खड़ा कर देना सगाई की रस में शुरू होती है तभी वसू का कॉल आता है कि कल आपका बेटा घर आ जाएगा पर आप वादा करिए कि इसी हफते में आप रागिनी की शादी करा देंगे प्रकाश्चंद बिना कुछ कहे गुस्से में फोन कार्ट देते हैं शुषिर जैसे ही रागिनी का हाथ पकड़ता है अंगूठी पहनाने के लिए तभी वहां रनवीर आ जाता है विनीद की बेगुनाही का सबूत लेकर प्रकाश्चंद हाथ जोड़कर रनवीर से कहते हैं कि थोड़ा बहुत जो आत्मसब्मान हमें बचा है उसे बक्ष दीजे और आप यहां से चरे जाईए रनवीर कहता है कि मैं विनीद भाईया की बेगुनाही का सबूत लाया हूं दूसरी तरफ अबनी और नवीन खुश प्रकाश्चंद को बताता है रनवीर साथना से कहता है कि हमें घर चलना चाहिए भावी तागी हम सब को सच बता सके पर रनवीर से पहले प्रकाश्चंद शर्मा राजवन शाउस पहुंच जाते हैं उस क्लाइंट को लेकर वहीं शिशिर भी यह फील करता है कि रागनी और रनवीर के बीच कुछ है वो बार बार रागनी और रनवीर की तरफ देखता है अब यह देखना तो काफी एक्साइटिंग होगा कि कैसे वसंधरा और इंद्रजीत इस बात पर रियक्ट करेंगे जब उनको पता चलेगा कि इन सब के पीछे नवीन है क्योंकि प्रकाश्च है उसको भी ओल पर करिएगा कोई भी वीडियो आपसे मिस्स ना हो विदाई के बाकी वीडियो आप आई बटन पर देख सकते हैं अगर वो आपने अभी तक नहीं देखें हैं तो आप मुझे शोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं लिंक डिस्रिप्शन बॉक्स में है अब मैं मिलती हूँ आप लोट से अपने नेक्स वीडियो में तिल देन बाबाई एंट टेक केर स्टे सेफ स्टे होम